उत्तर प्रदेश के बरेली से एक हैरान कर देने वाला मामला सामने आया है, जहां दबंगों ने महिलाओं की आड़ में एक प्लॉट पर जबरन कब्जा कर निर्माण कराने की कोशिश की और विरोध करने पर प्लॉट मालिक और उसके दो बेटों को फावड़ा, लाठी डंडे और चाकू से हमला कर घायल कर दिया। बचाने आए लोगों पर भी हमला किया गया। वहीं भीड़ बढ़ी तो आरोपी फायरिंग करते हुए भाग निकले। पीड़ित ने थाना सुभाष नगर में तहरीर दी है। दरअसल सिठौरा में खेड़ा पाकड़ के पास रहने वाले पुष्पेंद्र कनौजिया के मुताबिक उनका प्लॉट शांति विहार में है। गुरुवार को चार बजे वो प्लॉट में बंधे कुत्तों को खाना खिलाने पहुंचे थे। तभी दूसरे पक्ष के दबंग परिवार की महिलाओं और 10-12 अज्ञात लोगों के साथ लाठी डंडे, तमंचे, फावड़ा और चाकू लेकर आ गए। उन्होंने प्लॉट पर कब्जा करने के लिए निर्माण शुरू कर दिया। उनके विरोध करने पर उन पर हमला कर दिया। हमले में उनकी नाक कट गई। उनके बेटे सुमित और अंकित को भी चोटें आई हैं। आरोपियों ने प्लॉट छोड़ने के लिए एक लाख रुपए की रंगदारी मांगी है। पुष्पेंद्र के मुताबिक भीड़ बढ़ने पर आरोपी फायरिंग करते हुए भाग गए, लेकिन मारपीट के दौरान उनकी जेब में रखे ढाई हजार रुपए, जरूरी दस्तावेज और सोने की चैन भी छीन ले गए। पुलिस ने पीड़ित और उनके बेटों को चिकित्सीय परीक्षण के लिए भेजा है। इस दौरान मामले में पुलिस ने बताया कि पुष्पेंद्र और दूसरे पक्ष के गुरुवचन के बीच प्लॉट को लेकर विवाद है। गुरुवचन पक्ष के लोगों ने पुष्पेंद्र पर हमला किया है। वहीं पुलिस की ओर से मामले में जांच की जा रही है।